चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एको नए question के बारे में इस question में exam nenColliving If a plus b plus c is equal to 10 and a b plus bc plus ca is equal to 32 then a q plus b q plus c q minus 3abc is equal to यानि कि इसको solve कीजिए और बताएं कि इसका gay answer क्या है तो same दो तरीका है एक तो आप इसके value को solve कर दीजिए या इसकी formula का solve कर दीजे या फिर यहाँ पर कोई adjustment लाई इसको solve केजे तो चलिए दोनों तरीके से करेंगे मुझे यह मालूम है कि A का cube प्लस में आपका B का cube प्लस में आपका C का cube माइनस का 3 A B C बराबर होता है आपका आपका A प्लस का B प्लस का आपका C ब्रैकेट के अंदर A प्लस का B प्लस में C का whole square माइनस का 3 ब्रैकेट के अंदर A B प्लस का आपका B C प्लस का आपका C इसकी value solve करेंगे तो मुझे इसकी answer मिल जाएगा तो देखिए A प्लस B प्लस C की value मुझे 10 दे रखिए तो मैं यह 10 रखूँगा तो यह 10 हो जाएगा आपका ब्रैकेट के अंदर यह 10 का square करूँगा तो मेरे पास में आपका 100 हो जाएगा माइनस का 3 ABC की value कितनी मेरे को 32 दे रखिए आपकी इसकी value तो मैं रखूँगा तो यह 10 100 माइनस का 32 दुनी कितना होता है आपका 32 दुनी 6 और 32 और 32 और 96 तो कितना होगा 10 इंटू में आपका 4 यानि की 40 इस question का correct answer हैगा यानि की option जो B है वो इस question के लिए correct होगा यह जो formula है यह वाला formula actually में होता formula इसका ऐसे है A plus का B plus का C और A का square आपका plus में B का square plus में आपका C का square और minus का A B B C और plus का C है इसको अंदर जाएंगे तो सारा minus में हो जाएगा बाट मेरे पाद इसकी value मुझे यहां नहीं दिखाई दे तो मैंने क्या किया इसी को minus का 2 bracket के अंदर A B plus का B C plus का C A मैंने जोड़ दिया मैं सोरी घटा दिया और यहां पर जोड़ दिया A B plus का B C plus का C A मैंने जोड़ दिया तो इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा बट A का square B का square C का square plus में 2 A B B C तो यह मेरे पास में A plus का B plus का C हो जाएगा और यह मेरे पास में A plus का B plus का C का whole square हो जाएगा और यह मेरे माइनस में यह माइनस में इसको add करेंगे तो माइनस का 3 A B plus का B C plus का आपका C A और इसको solve करेंगे तो मेरे को मेरे correct answer मिल जाएगा है चलिए इससे थोड़ा छोटा करने की कोशिश करते हैं जब भी इस परकार का question आए K क्यू और plus में B के क्यू चो value आएगी वो मेरे इस पूरे equation की value आएगी है यहां पर C मेरे पास 0 है तो यह भी 0 है यानि कि अब मेरे पास में चो value है वो A plus में B Evans Project TOTO कितना है मेरे पास में आपका 10 है और B और C जो है मेरे पास में आपका 10 है bracket के अंदर a का square plus में आपका b का square और minus में a b यह इसका formula होता है aq minus aq plus bq का formula होता है अगर मैं यहाँ पर 2ab इसमें जोड़ दूँ और 2ab मैं इसमें गड़ा दूँ तो यह a plus का b bracket के अंदर a का square b का square plus में 2ab a plus के b का यह मेरे पास whole square गए minus का 3ab हो जाएगा आप देखिए एक इसकी value मेरे पास 10 है इसकी value भी 10 है तो 10 का square 100 हो जाएगा minus का 32 और 3 दू नीचे 3.396 यानि difference जोएगा मेरे पास 4 into में 10 यह बरावर जाएगा 40 यानि कि option जो b है वो इस question के लिए correct होगा I hope आप सभी question समझ में होगा